सो, इस वाले वीडियो में क्वेश्चन का आंसर करना चाहता हूं। काफी सारे स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया संडे को और उसके बाद जिनका सिलेक्शन नहीं हो रहा, यदि मोटा मोटा आइडिया है कि यार नहीं है चांस, क्या करें? फुल DROP करें, पार्शियल DROP करें, यानी कोई कोर्स वगैरह ज्वाइन कर ले, साथ में neet की तैयारी करें, या फिर टाटा मुझे नहीं करना। किस बेसिस पे ये चीज डिसाइड करें? मैं इस वाले आ, सवाल को इस वाले वीडियो के अंदर क्विकली एड्रेस करना चाहता हूं। पहली चीज, फुल DROP किस किस को करना चाहिए? फर्स्ट अटेम्प्ट, जिनका ये फर्स्ट अटेम्प्ट था 100%, मैं एक जीता जाता एग्जाम्पल हूं। फर्स्ट अटेम्प्ट में बोर्ड एग्जाम के साथ तैयारी करना आसान नहीं होता। जो भी आपका स्कोर आया है वो आपकी ट्रू कैपेबिलिटी को रिफ्लेक्ट नहीं करता। 100% फर्स्ट DROP करिए। आप मेट्रो सिटीज में भी है, आपके माँ बाप बेटा आपका एक साल भी खराब नहीं होने देंगे। उन्हें समझाओ, पापा रहने दो, कपिल सर ने वीडियो में बोला है फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद तो करना बनता है, एक फुल DROP, एक पूरी तैयारी करना बनता है। क्योंकि यदि आप प्राइवेट कॉलेज में जाने की सोच रहे हैं, पिचहत्तर अस्सी नब्बे लाख की बात है। और जो खुशी होती है खुद अपनी ताकत से उस जगह पे पहुंचे की जो शानदार है, उसका अलग ही मजा है। I am a living example. बहुत सारे लोग मेरे जैसे होंगे जो फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुआ, उसके बाद मैंने DROP करके दिया, मेरा आईआईटी दिल्ली में सिलेक्शन हो गया। ठीक है, तो जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट था 100% आपको फुल DROP करना चाहिए। दूसरा, those who are very close, है ना, वेरी क्लोज का मतलब क्या हुआ? मोटा मोटा 500 के ऊपर मान लीजिए, एक धक्का बचा हुआ है, वन पुश इज रिमेनिंग, कर लो। ठीक है, और तीसरे टाइप के लोग जो वेरी पैशनेट, मुझे पढ़ने में मजा आता है, मुझे डॉक्टर ही बनना है, मेरा ड्रीम है, बट कुछ स्पेसिफिक गड़बड़ हो गई इस बार। ठीक है, स्पेसिफिक प्रॉब्लम किस टाइप की हो सकती है? बीमार पड़ गए, कुछ एग्जाम सेंटर में हो गया, बबलिंग वगैरह के कुछ इश्यूज हो गए। पर मैं आपको एक चीज जरूर बताऊंगा, ये रहा मेरा नंबर nine double six seven five nine one nine three zero. आप मुझे इस वाले नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, है ना। ये वाली जो कैटेगरी है, आप यदि वापस तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास specific specific what went wrong, है ना। यदि आपके 400 नंबर आ रहे हैं, यदि आपके 200 नंबर आ रहे हैं, यदि आपके 250 आ रहे हैं, आप 2-3 बार से तैयारी कर रहे हैं, या तो आपको पता है कि एग्जैक्टली व्हाट वेंट रॉन्ग, मुझे लिख के भेज देना।
सोच लेना, मैं आपसे कह रहा हूं, नहीं तो साल ऐसे निकलते जाएंगे, कोई अटेम्प्ट लिमिट नहीं है, कोई एज लिमिट नहीं है, आपके साथ आपके बच्चे भी एग्जाम लिख रहे होंगे, ठीक है। This can become a very very brutal thing. और इसमें इशू क्या है कि इससे आपका करियर बिल्ड नहीं हो रहा है, ठीक है। आप बस एग्जाम एक ही वो NCERT और वही एमसीक्यूज और वही फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और वही 96 चैप्टर या 79 आप जो भी बोलना चाहते हैं वही आप किए जा रहे हैं, ठीक है। तो यदि आप करना चाहते हैं, नहीं मुझे यही करना है, तो मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे आगे बढ़ने से पहले बिल्कुल स्पेसिफिक रीजन बता दीजिएगा। कुछ लोगों ने जिन्होंने मुझे रीच आउट किया, जिनको मैं जानता हूं, इंटरेक्शन हुआ है पिछले साल, मैंने उन्हें यही बोला, स्पेसिफिक रीजन क्या गड़बड़ हुई जो इस बार नहीं होगी, तभी करना, ठीक है। अब इस पे आ जाते हैं पार्शियल DROP पे। तो मैंने आपको तीन सिनेरियो बता दिए जिनको फुल DROP करना चाहिए। अब मैं पार्शियल DROP पे आ रहा हूं, ठीक है। लॉट ऑफ अटेम्प्ट्स, बहुत सारी अटेम्प्ट हो गई है ना, and want to do MBBS, ठीक है। बहुत सारी अटेम्प्ट हो गई है पर एमबीबीएस ही करना है। और एक और चीज है वेरी क्लोज, तो यहां पे मैंने यहां पे भी लिखा वेरी क्लोज और यहां पे भी लिखा वेरी क्लोज। मैं जानता हूं लोगों को जिनके लेट से 520 नंबर है, है ना, कहते हैं सर बीडीएस करूंगा और साथ में neet की तैयारी करूंगा, ठीक है, कोई बुराई नहीं है। आप बीडीएस के साथ यदि आपका इस टाइप का स्कोर है, है ना, तो मेक सेंस। या तो आपको पता नहीं आपका सिलेक्शन होने होगा नहीं होगा, आपको खुद को कॉन्फिडेंस नहीं है पर तैयारी करनी है तो कोई कॉलेज ज्वाइन कर लो, या फिर आपका रीजनेबल स्कोर है 520, 530, 500 टाइप, पूरी पढ़ाई नहीं करनी क्योंकि पार्शियल DROP में जिस भी कॉलेज में आप ज्वाइन करें एग्जाम देने तो जाना पड़ेगा, एग्जाम की तैयारी करनी पड़ेगी, वो टाइम जाएगा। आप फुल DROP की तरह तैयारी नहीं कर पाएंगे, उतने घंटे आपके पास नहीं होंगे, दिन के 12 घंटे अगले 350 के दिनों के लिए वो नहीं होने वाला, ठीक है। तो आपको कम टाइम मिलेगा, कम टाइम का मतलब आपकी सफिशिएंट तैयारी ऑलरेडी होनी चाहिए, तभी ये पार्शियल DROP करें, या फिर ये वाली सिचुएशन की यार पता नहीं सिलेक्शन होगा नहीं होगा, चलो जाके एग्जाम लिख लेंगे, तो कम से कम ईयर तो वेस्ट नहीं हुआ। फाइनली मैं इस वाली चीज पे आ रहा हूं, ठीक है। मैं इस वाली चीज में आपको ये बताना चाहता हूं कि आपने मूवी देखी है थ्री इडियट्स, है ना, आपने थ्री इडियट्स देखी है, ठीक है। तो थ्री इडियट्स में कैरेक्टर है फरहान नाम से, फरहान के पिताजी चाहते हैं कि बेटा इंजीनियर बने, बेटा बनना चाहता है फोटोग्राफर, है ना, माधवन है। बहुत सारे लोगों को एमबीबीएस कॉलेज में जाके पता चलेगा कि वो नहीं करना चाहते। फरहान को आईआईटी में जाके या जो भी इंस्टीट्यूट वहां पे नाम बताया, वहां पे जाके पता चलता है मुझे नहीं बनना इंजीनियर, मुझे फोटोग्राफर बनना है। हो सकता है आप यदि उस जगह पे पहुंच गए कि नहीं यार, चलो एग्जाम्पल देता हूं, 2020, 2021 175, 2022 210, 2023 225, ये स्कोर है आपका, है ना। और अब आप सोचो 2024 में क्या करूं। एक बार सोच लो, क्या आपको सच में आपको पता चल गया फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी क्या है, इसी का अगला विकराल रूप आप एमबीबीएस में देखेंगे और विकराल रूप आप पीजी में देखेंगे, उससे भी बड़ा सुपर स्पेशलिटी में 13 साल की पढ़ाई है। तो जरा सोच लीजिए कि आपका सच में इसमें इंटरेस्ट है या नहीं है, या फिर आपको, अ, फिर से फिजिक्स झेलनी पड़ेगी। नहीं भाई, झेलनी नहीं पड़ेगी। किसने कहा? अदानी अंबानी दोनों मेडिकल कॉलेज नहीं गए थे। इनफैक्ट उनके बड़े-बड़े हॉस्पिटल हैं जिसमें ये जो बड़े-बड़े मेडिकल कॉलेज वाले हैं वो वहां पे जाके, बड़े-बड़े डॉक्टर जाके वहां पे they do a job there, right. तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं फाइनली, यदि आपसे पढ़ने का मन नहीं लग रहा, मोटिवेशन बिल्कुल नहीं है, आप दुखी हो गए हैं तैयारी करके, you are not enjoying it anymore, कोई इंटरेस्ट नहीं है करने में, छोड़ दीजिए। मैं आपको गारंटी से यह चीज बता सकता हूं, यदि आप मेहनती हैं, आप डिसिप्लिन्ड हैं, आप में पैशन है, आपको पता है आपको सच में क्या चीज करने में मजा आएगा, उस चीज में सेलेक्ट, उस चीज में सक्सेसफुल होने के चांसेस ज्यादा है। पकड़ के मत रखिए इस चीज को, इट इज ओके। आपने एग्जाम दिया, 175 है, 210 है, 225 है, जरा देख लीजिए कि क्या सच में रीजन है, क्या यहाँ पे ऐसा क्या होगा जिससे सिग्निफिकेंट, या तो आपके पास बहुत जबरदस्त रीजन है, जैसा मैंने आपको कहा, रीजन नहीं है, आप बस ये सोचे एक बार और देखे देख लेता हूं, कोई जादू नहीं होगा, ठीक है। सोच लीजिए जरा, कहीं आप बेमतलब में आसपास के धक्के से पेरेंट्स कह रहे हैं नहीं बेटा हम तुम्हारे पीछे हैं, करो, बेटे को करने का मन है नहीं, तो जरा सोच लीजिए, दुनिया में बहुत सारी चीजें हैं, तो बस एक एग्जाम है, आपकी उम्र 18 19 20 साल है, पूरी जिंदगी आगे पड़ी हुई है, you can become very very successful, try and figure out कि आपको क्या करना है, कोई जल्दबाजी नहीं है। मैं आपको रेकमेंड करूंगा, फरहान को कॉलेज में जाके पता चला, आपको शायद अभी पता चल रहा है कि this is not your cup of tea. It doesn't mean you are a stupid person. इसका मतलब ये नहीं आप गधे हो, इसका मतलब ये नहीं है कि आप इंटेलिजेंट नहीं हो, इसका बस मतलब ये है कि आपका इस डायरेक्शन में, एमबीबीएस में, मेडिसिन में, है ना, इंटरेस्ट नहीं है।
इंटरेस्ट नहीं है, बस इतनी सी बात है। It is not a reflection of your worth. तो छोड़ दीजिए, कुछ और कर लीजिए। और जब आप बड़े आदमी बन जाएं तो मुझे फोन करके बताइएगा कि सर आपने जो बोला था मैंने वही किया and I am very very happy. तो गाइज ये मेरा आंसर था इस वाले वीडियो के अंदर। मैं इस वाली चीज़ को एड्रेस करना चाहता था। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हमें रीच आउट कर रहे हैं, कोई Target Batch ज्वाइन कर रहा है, कोई master class in biology join कर रहा है, कोई फुल कोर्स लाइव रिकॉर्डेड एक क्लासरूम प्रोग्राम, हमारा क्लासरूम कोचिंग चालू हुआ है जनकपुरी में, वहां पे जो भी है। पर एक बार जरा सोच लीजिए कि आप कौन से फॉर्मेट में करना चाहते हैं। मैंने आपको एक नजरिया इस वाले वीडियो में दे दिया, एक बार इसे वापस देख लीजिए। कोई सवाल है आप यहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा जवाब देने की। हालांकि अभी काफी सारे मैसेजेस आ रहे हैं, पर जो लोग बहुत दूर है, फॉर एग्जाम्पल इस टाइप है ना, पर कह रहे हैं नहीं मैं करूंगा, तो मैं आपसे स्पेसिफिकली ये चीज बोल रहा हूं, इस वाले व्हाट्सएप नंबर पे स्टार्ट करने से पहले वो रीजन, स्पेसिफिक रीजन जरूर बता दीजिए कि क्यों भाई ऐसा क्या होगा अगले साल, ऐसा आपने क्या पता कि अपने बारे में जो आप कंटिन्यूसली गलत किए जा रहे थे एक साल में फिक्स कर देंगे और उसके बाद तैयारी चालू करेगा। होपफुली इस वीडियो से आपको फायदा हुआ होगा। इस वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको रेगुलरली कुछ ना कुछ गाइडेंस, मेंटरशिप, मोटिवेशन की वीडियो डालते रहेंगे, जिससे आपका एक नजरिया, एक डायरेक्शन बना रहे। इस चैनल का नाम है नीट प्रेप, और जैसा नाम से पता लगता है यात्रा डॉट कॉम पे यात्राएं कराई जाती है, शादी डॉट कॉम पे शादी कराई जाती है और नीट प्रेप डॉट कॉम पे नीट की तैयारी कराई जाती है। तो इस वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हम रेगुलरली आपको गाइड, मोटिवेट, मेंटर करते रहेंगे। ठीक है बच्चों।